नमस्कार साथियों, आज है 17 ऑफ जुलाई और इस सेशन में the Hindu editorial का वोकैबुलरी कवर करते हैं। तो चलिए सेशन स्टार्ट करते हैं। उससे पहले वीडियो लाइक कर दीजिए और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आइए देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट वर्ड। तो फर्स्ट वर्ड है डोमिनेशन। क्या है? डोमिनेशन। डोमिनेशन क्लास में देखिए आई ओ एन सफिक्स आ रहा है और आई ओ एन सफिक्स किसका है? तो ये नाउन का होता है, ठीक है। तो अगर किसी भी वर्ड क्लास में आई ओ एन आता है तो वो नाउन हो जाता है। तो यहाँ पे डोमिनेशन क्या हो गया? एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग होता है लीडरशिप और dominance specially by one state और सोशल ग्रुप ओवर अदर। मतलब कि लीडरशिप करना, ठीक है, किसी चीज़ का कमान अपने हाथों में, अपने मतलब हाथों में ले लेना, संभालना किसी चीज़ को, उस पर या डोमिनेंस करना, ठीक है, स्पेशली बाय वन स्टेट, यानी कि किसी स्टेट द्वारा या किसी ग्रुप द्वारा दूसरों पर, ठीक है। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाता है? प्राधान्य, यानी कि अपने आप को प्रधान बना लेना और मतलब उस पर राज करना, ठीक है, लीडरशिप अपने हाथों में ले लेना। तो सिनोनिम्स की बात करें तो हेगेमनी हो सकता है, सुपरमेसी, डोमिनेशन या फिर प्रीडोमिनेंस, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है कि जो ये यूके का फ्लैग है, ठीक है, जो पूरे वर्ल्ड पे क्या किया है, अपना मतलब डोमिनेशन किया है, ठीक है, ये डोमिनेट कर रहा है पूरे वर्ल्ड पे। तो वर्ड क्या हो गया? डोमिनेशन। डोमिनेशन यहाँ पे एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है? प्राधान्य। और ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए जो कि हेगेमनी, सुप्रीमेसी, डोमिनेशन या प्रीडोमिनेंस, ये सब क्या हो गए? इसके सिनोनिम्स हो गए। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है आफ्टर मैथ। आफ्टर मैथ की बात करें तो ये भी एक नाउन है। ये क्या है? एक नाउन है जिसका मीनिंग होता है the consequences और after effect of a significant unpleasant event. मतलब किसी अनप्लीजेंट इवेंट के बाद जो कॉन्सिक्वेंसेस आते हैं, ठीक है, यानी कि आफ्टर मैथ मतलब रिजल्ट भी हो सकता है, यानी कि परिणाम, मतलब किसी अनप्लीजेंट इवेंट का जो परिणाम आता है, जो रिजल्ट आता है, नतीजा, तो उसको आफ्टर मैथ बोलते हैं, ठीक है। जिसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है? तो रेमिफिकेशन, रिपरक्यूशन, फॉल आउट या फिर बैकवाश, ये सब क्या हो जाएंगे? इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसा कि पिक्चर में दिखाया गया कि इसमें क्या हुआ, ये मतलब कोई नेचुरल डिजास्टर है लाइक अर्थक्वेक, उसके बाद का पिक्चर दिखाया गया, यानी कि उसके बाद का परिणाम है अर्थक्वेक आने के बाद का, ठीक है। तो आफ्टर मैथ मतलब समझ गए कि परिणाम, यानी कि कोई अनप्लीजेंट इवेंट हुआ है उसके बाद का जो परिणाम होता है वो, ठीक है। जैसे कोई हादसा हो गया, कोई एक्सीडेंट हो गया, तो उसके बाद का जो रिजल्ट होता है वो, उसको आफ्टर मैथ बोलते हैं, ठीक है। ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। तो I hope आपको ये भी वर्ड समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है कीन। कीन एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है showing great energy and enthusiasm for something specially because you feel strongly about it. मतलब किसी चीज़ को लेकर बहुत ज़्यादा एनर्जी या उत्साह दिखाना, क्योंकि उससे आप मतलब क्या कर रहे हैं, उसको आप बहुत ज़्यादा फील कर रहे हैं, स्ट्रांगली फील कर रहे हैं, ठीक है। तो कीन मतलब उत्साही होता है कि आप उत्साहित हैं किसी चीज़ को लेके, तो इसका हिंदी मीनिंग उत्साही हो गया। सिनोनिम्स की बात करें तो इंथुआस्टिक, जीलियस, अर्जेंट या फिर फॉरवेंट, ठीक है। ये सब क्या हो गया, इसके सिनोनिम्स हो गए। देखिए यहाँ पे अगर जेड लगा गया है तो मतलब आप उत्साहित हैं किसी चीज़ को लेकर, और वहीं पे जे लगा देते हैं, जे, तो जीलियस हो जाता है, यानी किसी चीज़ को देख के हम जल रहे हैं, ठीक है, जेलियस। तो देखिए एक ही सिंगल मतलब जो सिंगल वर्ड के जो सिंगल वो क्या होता है, एक लेटर को वहाँ से चेंज कर देने से क्या हो जा रहा है, पूरे वर्ड का मीनिंग बदल जा रहा है। तो किन यहाँ पे क्या हो गया, किन मतलब उत्साही हो गया। पिक्चर में देख सकते हैं कि ये जो लड़की है वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है किसी चीज़ को लेके। तो I hope ये वर्ड आपको समझ में आ गया होगा। वर्ड क्या है, किन। किन जो एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है उत्साही, और इसका सिनोनिम्स ये सब हो जाएंगे, इंथुआस्ट, जीलियस, अर्डेंट या फर्वेंट। तो चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है परवेसिव। क्या है? परवेसिव। परवेसिव एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है फाउंड और distributed over a large area और नंबर ऑफ पीपल, यानी किसी चीज़ को फाउंड करना या डिस्ट्रीब्यूट कर देना, कहाँ पे, तो ओवर ए लार्ज एरिया, यानी कि बहुत ज़्यादा एरिया पे या नंबर ऑफ पीपल के, ठीक है, किसी चीज़ को डिस्ट्रीब्यूट कर देना, सिंपली इसको बोल सकते हैं, यानी कि विस्तृत बोल सकते हैं, जो मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड हो, यानी कि विस्तृत हो, फैला हुआ हो, ठीक है। तो सिनोनिम्स की बात करें तो एक्सटेंसिव हो सकता है, वास्ट हो सकता है, मास हो सकता है, एम्बिडेंट हो सकता है, या फिर स्प्रेडिंग। मतलब स्प्रेड मतलब भी क्या होता है, फैला हुआ, यानी कि जो चीज़ फैला हुआ है। तो पर, परवेसिव क्या हो गया, एक एडजेक्टिव हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है कि फैला होना, कोई चीज़ जो विस्तृत हो, फैला हुआ है चारों तरफ, और ये इसका मीनिंग हो गया। और सिनोनिम्स की बात करें तो ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, एक्सटेंसिव, वास्ट, मास, एम्बिडेंट या स्प्रेडिंग। तो अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है डिसप्रोपोर्शनेट। क्या है? डिसप्रोपोर्शनेट। डिसप्रोपोर्शनेट की बात करें तो ये इसका मीनिंग क्या हो जाएगा, not matching something in size, importance, quality etcetera, यानी कोई चीज़ जिसका ना तो वो साइज में मैच कर रहा है, ना ही उसका क्वालिटी में किसी चीज़ से मैच कर रहा है, तो उसको डिसप्रोपोर्शनेट बोल सकते हैं, ठीक है। एक नहीं होता है, एक प्रोपोर्शनल होता है एक तो, और एक डिसप्रोपोर्शनल होता है, तो ये डिसप्रोपोर्शनेट हो गया जो यानी कि मैच नहीं कर रहा है उसका कोई भी चीज़, चाहे उसका साइज हो या क्वालिटी, तो उसको असंगत बोल सकते हैं। जैसे इसको क्या बोल सकते हैं, असंगत बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो इसका सिनोनिम्स क्या हो सकता है, इनकॉमेंसुरेट हो सकता है, इनऑर्डिनेट हो सकता है, लैकिंग हो सकता है, पैरिटी हो सकता है, आउट ऑफ लाइन हो सकता है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। यहाँ पे एक केकड़े का पिक्चर दिखाया गया है जिसका जो वो क्या होता है, अंगूठा होता है, वो क्या कर रहा है, मैच नहीं कर रहा है, एक, एक का कलर अलग है और उसका साइज भी अलग है, तो ये क्या है, डिसप्रोपोर्शनेट है। तो I hope आपको पिक्चर के थ्रू भी ये वर्ड समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो वर्ड डिसप्रोपोर्शनेट हो गया जिसका मतलब क्या होता है, असंगत। क्या होता है, असंगत, और ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड है इरिफ्यूटेबल। क्या है, इरफ्यूटेबल। बी एल ई आर है लास्ट में, तो B L E adjective suffix है। बी एल ई क्या है, एडजेक्टिव सफिक्स है, जिसका मीनिंग होता है इम्पॉसिबल टू प्रूव रॉन्ग, यानी कि कोई ऐसा चीज़ जिसको हम लोग जो इम्पॉसिबल है उसको गलत साबित करें, यानी कि उसको कोई गलत साबित कर ही नहीं सकता है, ठीक है। तो इसको ई इरफ्यूटेबल बोल सकते हैं, ठीक है, जो अखंडनीय बोल सकते हैं, जिसको हम खंडित नहीं कर सकते, जिसको तोड़ नहीं सकते, गलत साबित नहीं कर सकते। तो सिनोनिम्स की बात करें तो सिनोनिम्स क्या हो जाएगा, अनडिनाइएबल हो जाएगा, इनकंट्रोवर्टिबल हो जाएगा, इम्प्रेग्नेबल हो जाएगा, या फिर अनएसेसिबल हो जाएगा, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएगा, वाटर टाइट भी हो जाएगा, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे कोई फैक्ट्स होता है, ठीक है, तो फैक्ट्स क्या होता है कि उसको जल्दी कोई तोड़ नहीं सकता है, वो मतलब सच होता है।
तो फैक्ट से रिलेट कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे पिक्चर में भी दिखाया गया है। तो वर्ड क्या हो गया, इरिफ्यूटेबल जो एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है अखंडनीय, और ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। तो I hope ये वर्ड भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। तो नेक्स्ट वर्ड क्या है, रिसीड। रिसीड एक वर्ब है। रिसीड क्या है, एक वर्ब है जिसका मीनिंग होता है टू बिकम काम और क्वाइटर और लेस इंटेंस, यानी कि क्या होना, शांत हो जाना, ठीक है, या क्वाइटर हो जाना, चुप हो जाना या कम होना, ठीक है, किसी चीज़ में लेस इंटेंस यानी कि कम इफेक्टिव होना, तो कम होना बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो एबेट, सबसाइड, when या डिक्लाइन, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे रिसीड, यहाँ पे इसका पिक्चर भी दिखाया गया है कि कोई चीज़ क्या हो रहा है, उसका मतलब नीचे की तरफ एरो डाउन हो रहा है, यानी कि वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है। जैसे मार्केट जो, अ, शेयर मार्केट होता है तो उसमें भी ग्राफ डाउन होता है, तो एरो नीचे की तरफ इंडिकेट करता है, तो यहाँ पे एरो क्या कर रहा है, डाउन, डाउनवर्ड इंडिकेट कर रहा है, यानी कि कोई चीज़ क्या हो रहा है, कम हो रहा है। तो रिसीड का मतलब क्या हो गया, कम होना, और उसका सिनोनिम्स एबेट, सबसाइड, when या डिक्लाइन हो गया। देखिए इसके अलावा अभी अगर जो हम कवर करा रहे हैं वर्ड के सिनोनिम से मीनिंग, तो उसके अलावा भी आपको अगर उस वर्ड से रिलेटेड कोई भी नॉलेज है तो आप भी वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। आप क्या कर सकते हैं, कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ताकि उस कमेंट करने से क्या होगा कि आपका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो इंक्रीज होगा, ठीक है। अब चलते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। नेक्स्ट वर्ड है ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट एक एडजेक्टिव है जिसका मीनिंग होता है ऑफ ए सिचुएशन और कंडीशन एक्सट्रीमली अनप्लीजेंट एंड डिग्रेडिंग, मतलब ऐसा सिचुएशन जो क्या हो, अनप्लीजेंट हो, ठीक है, क्या हो, अनप्लीजेंट हो या डिग्रेडिंग हो। तो इसका हिंदी मीनिंग क्या हो जाएगा, दयनीय हो जाएगा, यानी कि दयनीय स्थिति किसी का, उसको ऑब्जेक्ट बोल सकते हैं। सिनोनिम्स की बात करें तो माइजरेबल, पैथेटिक, पिटिएबल या फिर रेच्ड, ये सब इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जहाँ जैसे कि यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया है कि इस औरत का स्थिति कैसा है, तो दयनीय है, ठीक है, कैसा है, अनप्लीजेंट स्थिति है, यानी कि ऑब्जेक्ट हो गया। तो I hope ये वर्ड भी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट वर्ड है अनईज। अनईज एक नाउन है, ठीक है, जिसका मीनिंग होता है the feeling of being worried और अनहैप्पी अबाउट समथिंग, मतलब ऐसा फीलिंग जिसमें आप क्या है, चिंतित है या दुखी हैं किसी चीज़ को लेकर, ठीक है, क्या है, आप चिंतित या दुखी हैं, तो अनईज बोल सकते हैं, जिसका हिंदी मीनिंग होता है व्यग्रता, यानी कि आप व्याकुल है किसी चीज़ को लेकर। सिनोनिम्स की बात करें तो एजिटेशन, ट्रेपिडेशन, ड्रेड या कॉन्टर कॉन्स्टर्नेशन, ये सब क्या हो जाएगा, इसका सिनोनिम्स हो जाएगा, ठीक है। कॉन्स्टर्नेशन वर्ड भी बहुत बार रिपीट हुआ है, जैसे हम उसको बोलते थे कि सोल्जर जो होते हैं वो क्या होते हैं, नेशन को लेके कॉन्स्टर्नेशन होते हैं, यानी कि उनको देश से बहुत ज़्यादा प्यार होता है, तो वो नेशन को लेके क्या होते हैं, कॉन्स्टर्नेशन होते हैं। तो इस तरह हम आपको ये वर्ड याद भी कराए थे, I hope आपको याद होगा। तो देखिए अनईज मतलब क्या हो गया, व्यग्रता हो गया, ठीक है, यानी कि व्याकुल होना किसी चीज़ को लेके। तो यहाँ पे पिक्चर में भी दिखाया गया कि ये जो यहाँ पे लड़का है वो क्या है, बहुत ज़्यादा टेंशन में है, यानी कि वो दुखी है। तो अब देखते हैं नेक्स्ट वर्ड। नेक्स्ट वर्ड की बात करें तो नेक्स्ट वर्ड है कोहेशन। देखिए कोहेशन भी एक नाउन हो गया कि क्योंकि लास्ट में आई ओ एन आ रहा है, ठीक है, तो लास्ट में आई ओ एन सफिक्स आता है तो क्या हो जाता है, नाउन हो जाता है। तो कोहेशन नाउन हो गया, जिसका मीनिंग होता है the situation when the members of a group और सोसाइटी are United, मतलब एक ऐसा सिचुएशन जिसमें जो एक ग्रुप है, एक समूह है, उसके सारे लोग क्या है, एकजुट है, ठीक है, एकजुट है, यूनाइटेड है, तो उसको कोहेशन बोलते हैं। जैसे आप अगर फिजिक्स पढ़े होंगे तो एडहेसिव और कोहेसिव फोर्स भी पढ़े होंगे।
ठीक है, तो आप कोहेस उससे कोहेशन को रिलेट करके इजीली याद भी रख सकते हैं। तो कोहेशन मतलब क्या हो गया कि एकजुट होना, ठीक है, किसी ग्रुप के लोगों को, लोग में एकजुटता होना, तो इसको एकजुटता बोल सकते हैं। सिनोनिम्स इसका अगर देखें तो unity, unity, coherence, inter relation, organisation, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे पिक्चर में दिखाया गया कि सारे किसी चीज़ को लेके मतलब यूनाइटेड हो गए हैं अपने एक ग्रुप के, तो वर्ड यहाँ पे क्या हो गया, कोहेशन हो गया, जो एक नाउन हो गया जिसका मीनिंग क्या होता है, एकजुटता। क्या होता है, एकजुटता। और ये सब इसके सिनोनिम्स हो गए, यूनिटी, कोहेरेंस, इंटर रिलेशन और ऑर्गेनाइजेशन। तो I hope आपको सेशन अच्छा लगा, लगा होगा। तो आज का सेशन यहीं पे समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर अगले सेशन में। जय हिंद।